Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number four, find three rational numbers lying between three upon five and seven upon eight. How many rational numbers can be determined between these two numbers. तो इसे हम फाइंड करेंगे by average method, means method number one. चलिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इनका निकाल लेंगे एवरेज, तो हमारा निकल जाएगा एक रेशनल नंबर। तो इसको विजुलाइज करने के लिए हमें यहाँ पर एक बना लेना चाहिए नंबर लाइन, और नंबर लाइन में दिखा देंगे हम यहाँ पर कि कैसे ये बन रहा है। ओके ठीक है, तो यहाँ पर देखिए थ्री अपन फाइव पहले यहाँ लिख लेते हैं, थ्री अपान फाइव, और यहाँ लिख लेते हैं सेवन अपान एट। देखिए थ्री अपन फाइव और सेवन अपान एट के बीचों बीच में जो नंबर है वो मिल जाएगा यदि हम क्या करेंगे इन दोनों को ऐड करके और टू से डिवाइड कर देंगे तो ठीक है। तो हमारा फर्स्ट रेशनल नंबर जो है मिल जाएगा इन दोनों के बीच में। तो यहाँ लिख लेते हैं first rational number, first rational number between three upon five and seven upon eight is equal to, क्या करते हैं हम लोग, हाफ कर देते हैं थ्री अपान फाइव को ऐड करके किसमें, सेवन अपान एट में। ओके, तो यहाँ पर इसी को बोलते हैं, मतलब यहाँ पर एक्चुअली हम निकाल रहे हैं एवरेज। ओके, मतलब बस मीन निकाल रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं टू से, ऐड करने के बाद यहाँ मिलेगा देखिए एट फोर जा एट फाइव एट फाइव जा फोर्टी होता है, फोर्टी हो जाएगा एलसीएम, फाइव एट जा एट थ्री जा twenty one, sorry twenty four, and eight five जा फोर्टी एंड फाइव सेवन जा thirty five plus thirty five, तो क्या मिल जाएगा हमें यहाँ पर देखिए ऊपर ऐड करेंगे मिलेगा four plus five nine, three two five, fifty nine upon forty two जा, यहाँ मल्टीप्लाई कर लीजिएगा टू से फोर्टी में, तो मिल जाएगा हमें eighty, means fifty nine upon eighty आ जाएगा ये वाला नंबर फिफ्टी नाइन अपान। तो हमें इसको डिफरेंट कलर से लिखना चाहिए ताकि हमें पता रहे कि कौन सा नंबर पहले आ रहा है। सो, ये हमारा आ गया पहला फिफ्टी नाइन अपान एट्टी। अब क्या करेंगे देखिए थ्री बाई फाइव और फिफ्टी नाइन अपान एट्टी को ऐड करेंगे और टू से डिवाइड करेंगे तो मिल जाएगा ये वाला नंबर, मीन्स इन दोनों के बीच में। उसके बाद हम क्या करेंगे फिफ्टी नाइन अपान एट्टी और सेवन बाई एट को ऐड करके टू से डिवाइड करेंगे तो ये वाला नंबर मिल जाएगा। चलिए निकालते हैं हम लोग सेकेंड। सो यहाँ पे हो जाएगा second rational number Second rational number between three upon five and seven upon eight is equal to क्या हो जाएगा, थ्री अपान फाइव को ऐड करेंगे फिफ्टी नाइन अपान एट्टी में, तो ये हो जाएगा three upon five plus fifty nine upon eighty. Add करने के बाद दो से डिवाइड करना पड़ेगा, मतलब कि वन अपान टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यहाँ हो जाएगा one upon two in bracket, यहाँ पर हम ले लेंगे एलसीएम तो मिलेगा एट्टी ही, और फाइव से डिवाइड करेंगे मिलेगा आपको सिक्सटीन फाइव जो होता है एट्टी, सिक्सटीन थ्री जो फोर्टी एट हो जाएगा, so forty eight plus eighty से डिवाइड करेंगे फिफ्टी नाइन मिलेगा, फिफ्टी नाइन। अब यहाँ पर ऐड कर लेते हैं तो क्या मिलेगा, और टू से डिवाइड भी, टू से मल्टीप्लाई भी कर लेंगे नीचे, मिलेगा हमें सेवनटीन का seven, one carry over and five nine five four nine हो जाएगा one hundred seven, one hundred seven upon ये हो जाएगा एट्टी। मीन्स हमारा आ गया नेक्स्ट जो रेशनल नंबर है वो आ गया है ये, और ये मिला है वन हंड्रेड सेवन अपान ये, सॉरी ये वन हंड्रेड सिक्सटी आएगा, वन हंड्रेड सिक्सटी। यहाँ पर इसको इरेज कर लेते हैं, ये आपका आएगा वन हंड्रेड एंड सिक्सटी। ओके, तो हमने ये दूसरा भी कैलकुलेट कर लिया। अब, अब जो है आप तीसरा कैलकुलेट कर सकते हैं। क्या करना होगा, third rational number between three upon five and seven upon eight equal to क्या करना होगा, वन अपान टू हाफ निकालना होगा, फिफ्टी नाइन अपान एट्टी और सेवन अपान एट को ऐड करके टू से डिवाइड करना पड़ेगा, तो जगह मिलेगा ये बीच वाला ये वाला, ठीक है। तो मिलेगा हमें fifty nine upon eighty plus seven upon eight. तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, वन अपान टू और ये हो जाएगा एट्टी एलसीएम, तो ये हो जाएगा fifty nine plus eighty eight से डिवाइड करेंगे टेन मिलेगा और ये हो जाएगा सेवेंटी। दोनों को ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा, यहाँ मिल जाएगा आपको नाइन और वन हंड्रेड ट्वेल्व हो जाएगा, ये वन हंड्रेड ट्वेल्व हो जाएगा, वन ट्वेंटी नाइन अपान हो जाएगा वन हंड्रेड सिक्सटी। मीन्स जो थर्ड रेशनल नंबर मिल जाएगा वो मिल जाएगा one hundred twenty nine upon one hundred and sixty. तो यही आपके तीन रेशनल नंबर होंगे, ठीक है। पहला वाला ये हो गया, दूसरा ये हो गया और तीसरा ये हो गया। ओके।
ओके, नाउ दूसरा क्वेश्चन पूछा है इसमें, how many rational numbers can be determined between these two numbers. तो अब ध्यान दीजिएगा, जैसे हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया ये तीन, अ, rational numbers between, uh, three upon five and seven upon eight, तो ऐसे ही हम बहुत सारे रेशनल नंबर कैलकुलेट कर सकते हैं। यदि मान लीजिए कि हमें निकालना हो थ्री बाई फाइव और one hundred seven upon one sixty, माने कि ये वाला जो नंबर है, ये वाला जो नंबर है, इसके और इसके बीच में यदि निकालना हो यहाँ पर, तो हम दोनों को ऐड करेंगे और टू से डिवाइड करेंगे तो निकल जाएगा। फिर ये जो नंबर है और ये जो नंबर है, इन दोनों के बीच में भी निकल सकता है यहाँ पर, और फिर यहाँ पर और ये इसके और इसके बीच में भी निकल सकता है। मतलब बस हमें दो को, दोनों को जोड़ करके ऐड करके टू से डिवाइड करना होगा, और ऐसे करके हम infinitely many rational numbers find कर सकते हैं इन दो नंबर्स के बीच में। मतलब इसका आंसर होगा infinitely many. How many rational numbers can be determined, तो infinitely many rational numbers can be determined between these two numbers. Okay, तो होप कि कुछ समझ में आ गया होगा मैं यहाँ पे क्या कहना चाहता हूँ और क्या इसका सोल्यूशन है। Thank you so much for watching, bye.